जब आपको कोई सब्ज़ी ना समझ आ रही हो तो आप कभी इस रेसिपी को ट्राई कीजिए। मैं ले रही हूँ यहाँ पे साबुत छिलके वाली मूंग। इसे रात भर मैंने सोक कर लिया है। इसे पाँच से छः घंटे के लिए आप इसे सोक कर सकते हैं। इसके बाद इसमें डाल रही हूँ मैं पानी। पानी मैं दो गिलास डाल रही हूँ। एक चम्मच डाल देना इसमें नमक। अब इसे हम बॉईल होने के लिए रख देते हैं और इसे ज़्यादा से ज़्यादा आप 10 से 15 मिनट बॉईल कीजिए। आप अगर प्रेशर कुकर में कर रहे हैं बॉईल तो बस आप इसे एक सीटी लगाइए। ये देखिए, इसके बाद इसे चेक कर लीजिए और ये अच्छी तरह से बॉईल हो जाता है, बहुत जल्दी बॉईल हो जाता है। ये देखिए, इसे आप चेक कर लीजिए तो ये बॉईल हो चुका है। अब एक कढ़ाई में ले रही हूँ मैं सरसों का तेल, दो बड़े चम्मच में सरसों का तेल ले रही हूँ। आप जो भी तेल खाते हैं आप वो यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद मैं डाल रही हूँ इसमें दो तेज़पात, एक चम्मच जीरा। जीरा को अच्छी तरह से चटकने देना है। अब डाल देते हैं इसमें एक पिंच हींग, दो बारीक प्याज काट कर डाल रही हूँ मैं मीडियम साइज़ के। अब इसे हमें फ्राई करना है, बस इसका कलर चेंज होने तक फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है इसे। प्याज का कलर चेंज हो गया है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच लहसुन का पेस्ट। इसे थोड़ा सा पका लेते हैं ताकि इसका जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। अब डाल रही हूँ एक चम्मच अदरक का पेस्ट। इसे भी थोड़ा सा पका लेते हैं एक से दो मिनट के लिए। अब डाल रही हूँ इसमें दो बारीक काट कर हरी मिर्च। इन सबको अच्छे से पका लीजिए एक से दो मिनट। अब डाल रही हूँ इसमें एक चम्मच Haldi powder और एक चम्मच मैं डाल रही हूँ धनिया पाउडर, आधा चम्मच मैं डाल रही हूँ लाल मिर्च पाउडर। इसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच पानी, जिससे कि मसाला जो है वो जले नहीं। ये देखिए, इस तरह से मसाले को हमें फ्राई करना है। आप देख सकते हैं मसालों से जो तेल है अलग हो गया है। अब इस स्टेज पे डालना है हमें टमाटर। टमाटर के साथ ही आप नमक ऐड कर दीजिए, जिससे जो है नम टमाटर जो है जल्दी पक जाए, सॉफ्ट हो जाए। इसमें थोड़ा सा हम पानी डालेंगे और इसे ढककर दो से चार मिनट के लिए हमें पकाना है। तो इसे ढक देते हैं।
ये देखिए टमाटर जो है सॉफ्ट हो गया है और मसालों से तेल अलग हो गया है। अब इसे चला लेते हैं। अब इसमें डालना है हमें एक चम्मच garam masala powder. अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब डाल रही हूँ इसमें एक कप पानी मैं डाल रही हूँ। अगर आपको थोड़ा सा पतला थिक ग्रेवी चाहिए तो आप कम पानी डालें और थोड़ा पतला ग्रेवी चाहिए तो आप थोड़ा सा ज़्यादा पानी इसमें ऐड कर सकते हैं। ये देखिए उबाल आने लग गया है। अब इसमें डाल देते हैं मूंग। अब इसे मिक्स कर लीजिए और इसे एक उबाल आने तक ढककर इसे पकाना है। ये देखिए दाल में जो है उबाल आ गया है। और ये देखिए सब्ज़ी कितनी जल्दी और कितनी आसानी से बन के रेडी है। ये बहुत ही जल्दी और बहुत ही आसानी से बन जाता है। इसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और चैनल पर अगर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये देखिए एकदम झटपट बन के तैयार है हरे मूंग की दाल। ये बहुत ही टेस्टी बनता है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। आप इसे गर्मा गर्म रोटी या फिर चावल के साथ एंजॉय कीजिए और इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।